अमेरिकी राष्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प के सौधन पूरे होने पर एक सर्वे हुआ है इस सर्वे में डॉनल्ड ट्रम्प को 64 सालों में सबसे अलोग पुरिय राष्ट्रपती करार दिया गया CNN और ORC के सर्वे में ट्रम्प की रेटिंग गिर कर 44 वीसिदी तक आ गई और ये सभी अमेरिकी राष्ट्रपतियों के सौधन के कामकाज के हिसाब से फराब रेटिंग है बता दें कि 1953 में जब डी आईजन हावर्ड अमेरिका के राष्ट्रपती बने तभी से ऐसे सर्वे की परंपरा की शुर्वात हुई 29 एप्रिल को ट्रम्प सरकार के 100 दिन पूरे हो गए CNN ORC के सर्वे में ट्रम्प को 44 वीसिदी रिलेक्टली पॉलिटेक्स के सर्वे में 42 वीसिदी और गैलप डेली के सर्वे में भी ट्रम्प की रेटिंग 44 वीसिदी रखी गई पिछले 64 सालों में राष्ट्रपती की लोकृता के मामली की बात करें तो सौधन के कामकाज के हिसाब से बराक उबामा की रेटिंग 65 वीसिदी जॉर्ज बुश की रेटिंग 62 वीसिदी विल क्लिंटिन की रेटिंग 55 वीसिदी बुश सीनियर की रेटिंग 56 वीसिदी और रोनाल्ड रिगन की रेटिंग 68 वीसिदी थी NMF News के रिपोर्ट झाल झाल